चाहे उम्र कितनी भी हो, हम सबकी चाहत होती है कि लंबे समय तक हम जवां दिखें। चाहे बच्चे हों, चाहे बड़े हों या मेरे जैसे ज़्यादा उम्र की जो महिलाएँ हैं दोस्तों, हम सब चाहते हैं हमारा चेहरा बेदाग और खूबसूरत हो, चेहरे पर किसी भी तरह के दाग धब्बे ना हो, हमारे त्वचा पर जल्दी रिंकल्स नहीं आए, झुर्रियाँ ना आए, मुहासे, एक्ने या फोड़े फुंसी के कोई भी निशान ना हो। आज मैं आपके लिए जो आयुर्वेदिक रेमेडी लेकर आई हूँ दोस्तों, ये आपके चेहरे पर निखार लेकर आएगी। एक ऐसा जादुई पैक का वीडियो लेकर आई हूँ जो आपके स्किन को अंदर से हेल्दी बनाएगा। स्किन आपकी हेल्दी होगी, ग्लोइंग होगी और यूथफुल होगी, यानी कि लंबे समय तक जवा बने रहेंगे। क्योंकि यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ बीट रूट चुकंदर का। यहाँ चुकंदर का एक छोटा सा टुकड़ा लिया है जिसे मैंने ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लिया है, कद्दूकस कर लिया है। बीट रूट जितना ज़्यादा हमारी सेहत के लिए लाभकारी है, उससे कई गुना ज़्यादा हमारे स्किन के लिए और हमारे बालों को कलर देने के लिए फ़ायदेमंद होता है, बेनिफिशियल होता है चुकंदर का रस। साथ ही बीट रूट के साथ डालने वाली हूँ और भी मेरा हेल्दी स्टार इंग्रेडिएंट, और वो है गाजर। छोटा सा टुकड़ा गाजर का जरूर लें दोस्तों। गाजर विटामिन और मिनरल से भरपूर होता है, हमारे स्किन को टाइट करता है, हमारे चेहरे से दाग धब्बों को, पिगमेंटेशन को हटाता है। नहीं है गाजर मान लीजिए आपके पास, कोई बात नहीं, आप कच्चे आलू का इस्तेमाल कर सकते हैं। आलू तो घर घर होता है, आसानी से मिल जाता है। और आलू जो होता है इसके अंदर का जो स्टार्च होता है, ये स्टार्च हमारे स्किन को टाइट करता है, हमारे त्वचा को जल्दी लूज होने नहीं देता, लंबे समय तक हमारी त्वचा पर कसाव बना रहता है। आलू का रस जो होता है एक नेचुरल ब्लीच का काम करता है, हमारी त्वचा को ब्लीच करता है पोटैटो जूस। बीट रूट लिया है, थोड़ा सा गाजर का टुकड़ा ले लीजिए, एक कच्चा आलू लीजिए। आप कुछ नहीं तो केवल कच्चे आलू का रस चेहरे पर लगाना शुरू करें, जल्दी रिंकल्स नहीं आएंगे, झाइयाँ झुर्रियों की समस्या से आपको निजात मिलेगी। साथ ही साथ जो आलू का रस होता है दोस्तों, ये हमारे चेहरे से ज़िद्दी कालेपन की परत को तेज़ी से हटाता है। सारी चीज़ों को बारीक टुकड़ों में काट लीजिए ताकि आपको ग्राइंडिंग जार में से ग्राइंड करने में आसानी हो। ज़्यादा बड़े-बड़े टुकड़े करती ना चुकंदर के तो ठीक से पीसते नहीं हैं, इसलिए मैंने कद्दूकस करा है, ग्रेटर से ग्रेट करा है बीट रूट को। आलू को बारीक टुकड़ों में काट रही हूँ। इसे पीसते समय आपको पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि तीनों चीज़ों में अपने आप में बहुत ज़्यादा जूस होता है, बहुत जूसी होती हैं। तो यहाँ गाजर का छोटा सा आधा पीस लिया है, इसे मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। बढ़िया अच्छा ग्राइंड करके स्मूथ पेस्ट बना ले। अब ये तीन चीज़ें हैं, यदि आपका पेस्ट ज़्यादा बन जाए तो आप इसे एक बॉटल में स्टोर करके फ्रीज में रखें ताकि नेक्स्ट डे भी लगा सकें। वैसे तो सच ये है दोस्तों कि स्किन केयर हमें डेली करना चाहिए, उम्र का पता ही नहीं चलेगा चेहरे पर दोस्तों।
तो इस तरह से मैंने यहाँ पर बीटरूट, आलू और गाजर, यदि आपके पास कोई एक चीज़ नहीं है, गाजर नहीं है तो गाजर की जगह कभी-कभी आप टमाटर ले सकते हैं। आप कभी आलू नहीं है तो उसकी जगह कुकुम्बर, खीरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पर बीट रूट का इस्तेमाल करके देखें, कमाल का रिजल्ट मिलता है दोस्तों। बढ़िया अच्छा इसे ग्राइंड कर लें और अच्छा स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने जो पेस्ट बनाया है दोस्तों, थोड़ा सा मैंने यहाँ ज़्यादा ही बनाया है। रोज़ रोज़ इतना टाइम नहीं रहता हमें पेस्ट बनाने का। यहाँ चार चम्मच पेस्ट मैं अलग निकाल लूँगी, बाकी का मैं एक डिब्बे में डालकर फ्रीज में स्टोर करूँगी ताकि कल भी मैं इसे लगा सकूँ। दो तीन दिन के लायक बना लीजिए पेस्ट, दो दिन तीन दिन बस, उससे ज़्यादा नहीं, ख़राब हो जाता है। आप चाहें तो इसमें कुछ बूंदें नींबू के रस की डालें ताकि हमारा पेस्ट जल्दी ख़राब ना होने पाए, चाहे तो। तो अब आपको क्या करना है दोस्तों, ये जो पेस्ट है इसे अब चेहरे पर लगाना है, परंतु ऐसे नहीं लगाना, इसमें कुछ हम और चीज़ें मिलाएंगे। आज मैं इस्तेमाल कर रही हूँ मुल्तानी मिट्टी का। मुल्तानी मिट्टी स्किन को टाइट करती है, हमारे चेहरे के सारे झाइयाँ झुर्रियों को मिटाती है और साथ ही साथ चेहरे पर निखार लेकर आती है मुल्तानी मिट्टी। जगह जगह मिलती है, आपको आसानी से मिल जाएगी। आप मुल्तानी मिट्टी के टुकड़े का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आजकल तो ये मार्केट में पाउडर आने लगा है, मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है ये पाउडर, तो मैं पाउडर का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। लगाना आसान होता है। केवल दो छोटे चम्मच लिया है, ज़्यादा मैंने नहीं लिया है, केवल दो छोटे चम्मच। दोस्तों सभी उम्र वाले इस पैक का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी उम्र कम है तब भी लगाएं, आप मेरे जैसे ज़्यादा उम्र के हैं, 50 प्लस हैं, तब भी इस पैक को ज़रूर लगाइए दोस्तों, आपको 100% इसका रिजल्ट मिलेगा। त्वचा की केयर करने से ही हम लंबे समय तक जवां बने रहते हैं। अब यहाँ पर मिलाने वाली हूँ मुल्तानी मिट्टी के साथ चावल का आटा, राइस फ्लोर। चावल का आटा राइस फ्लोर नहीं है तो आप जो भी चावल खाते हैं, खाने में इस्तेमाल करते हैं, उसी राइस को ग्राइंड करके छान कर उसका पाउडर बना सकते हैं। मैंने ये राइस फ्लोर बाज़ार का लिया है, बाज़ार का पिसा हुआ चावल लिया। अच्छा महीन पिसा रहता है, लगाने में बड़ा अच्छा रहता है, परंतु फिर भी जब हम इसे भिगाएंगे ना, सोक करेंगे ना, तो इसके दाने, इसके ग्रैन्यूल्स थोड़े से मोटे हो जाते हैं। राइस फ्लोर एक स्क्रब के जैसा काम करता है, हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से एक्सफोलिएट करता है, हमारी त्वचा से सारे डेड सेल को रिमूव करता है चावल का आटा। धीरे धीरे करके बीट रूट, आलू और गाजर के इस पेस्ट को डालना है। करीब करीब तीन चम्मच डाला है, मुझे लग रहा है अभी इसमें थोड़ा और डालना पड़ेगा, पर मैं मिक्स कर लूँ और फिर ज़रूरत के हिसाब से डालूँ। आपके स्किन को इतना अच्छा नरिशमेंट मिलेगा दोस्तों, आपकी त्वचा पर कोलेजन का स्तर बढ़ेगा। कोलेजन का स्तर बढ़ने से हमारी त्वचा पर जल्दी झुर्रियाँ नहीं आती हैं। आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा ये इतने सारे विटामिन मिनरल से भरा हुआ ये जो जूस है। तो देखिए ये पैक मैंने मिक्स कर लिया है, पर मुझे अभी थोड़ा गाढ़ा लग रहा है। मैंने फिर से एक चम्मच इस पेस्ट को डाला है। जैसे कि हम अपने खाने का ध्यान रखते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही हमें अपने स्किन का, अपने बालों का ख्याल रखना चाहिए तो लंबे समय तक हम जवां बने रहते हैं। तो इस पैक को सभी उम्र वाले लगाएँ, पंद्रह मिनट लगा कर रखें और सप्ताह में तीन बार आपको इसे लगाना ही है, तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो अच्छी तरह से ये मिक्स हो गया। अभी एप्लीकेशन मैं आपको दिखाने वाली हूँ दोस्तों। साथ ही मुझे आप एक कमेंट प्लीज़ ज़रूर कर दीजिए दोस्तों कि आप इस वीडियो को दुनिया की किस जगह से बैठकर देख रहे हैं। कमेंट में आप जगह का नाम लिखिए और अपना खुद का नाम लिखिए ताकि अगले वीडियो में आपका नाम अनाउंस कर सकूं, आपको thanks बोल सकूं। मैंने इस पैक को दो तरह का बनाया है। एक पैक जिसमें मैंने यहाँ पर हल्दी का इस्तेमाल किया है, हल्दी, बेसन और यही पेस्ट लिया है। तो कभी-कभी आप हल्दी डालकर लगाएं, परंतु बहुत से लोगों को हल्दी चेहरे पर सूट नहीं करती, इसलिए मैंने हल्दी के पैक को कम बनाया है। दोनों का ही मैंने इस्तेमाल चेहरे पर किया, मुझे रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिला है। आज आप देख सकते हैं मैं 58 ईयर की कंप्लीट हो चुकी हूँ। इस उम्र में भी मेरे चेहरे पर बिल्कुल भी रिंकल्स, झुर्रियाँ नहीं हैं, देख सकते हैं आप। इस पैक को मुझे इतना अच्छा रिजल्ट मिला है, इतना अच्छा त्वचा को पोषण मिलता है जिससे हमारी त्वचा अंदर से ग्लो करती है, हमारे त्वचा पर निखार आता है। तो इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों। पंद्रह मिनट के बाद आपको चेहरे को धोना, इसे ब्रश से कभी नहीं लगाएं, अपने हाथों की मदद से थोड़ा सा मसाज करते हुए लगाएं। स्क्रब करेंगे ना, हमारे चेहरे की सारी मृत कोशिकाएं भी अलग होंगी। चेहरे के अलावा अपनी गर्दन पर लगाएं, जो पैक बच गया है उसे मैं अपने दोनों हाथों और पैरों पर भी लगाने वाली हूँ। फिफ्टीन मिनट बाद चेहरे को धो लीजिए। परिवार को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, कमेंट करें।